विद्यार्थियों, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे कक्षा ग्यारह के जो जीवद्रव्य का अध्याय है उसका एक टॉपिक पढ़ेंगे, स्रावित पदार्थ या सिक्रेटरी सब्सटेंस। हमने जीवद्रव्य के जो नॉन लिविंग इंक्लूजन्स यानी निर्जीव पदार्थ पढ़ रहे थे, तो हमने उसमें उनके तीन प्रकार देखे थे कि संचित कुछ इंक्लूजन्स या पदार्थ होते हैं, कुछ स्रावी पदार्थ होते हैं और कुछ उत्सर्जी पदार्थ होते हैं। तो हमने संचित में कार्बोहाइड्रेट पढ़ लिया पूरा, प्रोटीन पढ़ लिया और वसा पढ़ लिया। तो ये तीनों हम पढ़ चुके हैं। और अभी अपन पढ़ेंगे स्रावी पदार्थ जिनको सेक्रेटरी सब्सटेंस अंग्रेजी में कहेंगे। तो इनके बारे में हम पढ़ेंगे कि जीवद्रव्य कुछ ऐसे पदार्थों का स्राव करता है जिनको स्रावी पदार्थ कहते हैं। वो कौन-कौन से होते हैं या उनका संबंध किससे होता है, ये क्या उपयोगिता है उनके जीवन में, तो हम उनको देखते हैं। अब जो ये जीव, जो प्रोटोप्लाज्म है या जो जीवद्रव्य है, वो जीवद्रव्य ही इन पदार्थों को सीक्रेट या स्रावित करता है। हालांकि जो जंतु होते हैं, एनिमल्स होते हैं, हैं उनके अंदर इस तरह के पदार्थों का स्राव कम संख्या में देखा जाता है, जबकि जो पादप होते हैं उनमें इन जो स्रावी पदार्थ है उनकी संख्या काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। तो आज हम उन्हीं स्रावी पदार्थों की बात करते हैं। तो मुख्यतः हम चूँकि पादपों में के बहुत सारे स्रावी पदार्थ बनते हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि जो जीव है या जीव में जैसे मुख्य रूप से पादप में बनते हैं, तो जो पादप या जीव की जो उपापचयी क्रियाएं हैं उन उपापचयी क्रियाओं के फलस्वरूप हम जानते हैं कि एक जीव होता है उसके शरीर में बहुत सारी उपापचयी क्रियाएं चलती रहती है जो उपचयी या अपचयी प्रकार की होती है। तो इन क्रियाओं के फलस्वरूप ऐसे पदार्थ बनते हैं, ऐसे पदार्थ बनते हैं जो पोषण व जीव की वृद्धि से कोई संबंध नहीं रखते। हालांकि हम इनको ये जो पदार्थ बन नहीं रखते तो उन्हें हम कह देंगे स्रावी पदार्थ। मतलब जो उपापचयी क्रियाएं चलती है उन क्रियाओं के दौरान या उन क्रियाओं के जब ये क्रियाएं संपन्न होती है तो उन क्रियाओं के दौरान ऐसे कुछ पदार्थ बन जाते हैं हालांकि उनका पोषण से या जीव की जो वृद्धि होती है उसे डायरेक्ट कोई लेना देना नहीं है, उसका कोई डायरेक्ट कोई संबंध नहीं है। तो ऐसे जो पदार्थ बनते हैं जिनमें न तो कोई उसमें जीव को पोषण मिलता है, न ही कोई जी, जीव की उससे वृद्धि हो रही है, तो ऐसे पदार्थों को स्रावी पदार्थ कहते हैं या सिक्रेटरी सब्सटेंस ऑफ ऑर्गेनिज्म कहेंगे। तो इसमें पहला जो स्रावी पदार्थ अपन पढ़ लेते हैं वो है एंजाइम। ये जो एंजाइम होते हैं ये सभी जीवों के अंदर बनते हैं और बहुत सारी उपापचय क्रियाओं में इनका रोल भी होता है। तो ये होते क्या हैं? तो जो एंजाइम होते हैं ये जीव द्रव्य द्वारा ही स्रावित होते हैं। ये ध्यान रखने वाली बात पहले ये है कि एंजाइम है वो जीव द्रव्य से स्रावित होने वाले नाइट्रोजनी पदार्थ होते हैं। नाइट्रोजनी पदार्थ या इनको हम कहेंगे यौगिक होते हैं। ये इम्पोर्टेंट बात है कि एंजाइम जीवद्रव्य द्वारा स्रावित होते हैं और नाइट्रोजनी, नाइट्रोजन युक्त ये पदार्थ होते हैं। जो एंजाइम होते हैं वो सभी एंजाइम प्रोटीन के बने होते हैं। सभी एंजाइम प्रोटीन के बने होते हैं, प्रोटीन से बने होते हैं। अब एक एंजाइम का पूरा लेसन है, हम एंजाइम के बारे में पूर्ण रूप से चर्चा उस लेसन में करेंगे। तो यहाँ पर आपको ये ध्यान रखने वाली बात इतना याद रखना है कि एंजाइम वो जीव जीव द्वारा स्रावित हो रहे हैं, वो नाइट्रोजन युक्त पदार्थ होते हैं और ये प्रोटीन के बने होते हैं। हम ये कह सकते हैं कि सभी एंजाइम प्रोटीन के बने होते हैं। अब इनका काम क्या है? जो एंजाइम होते हैं ये क्या करते हैं, ये जो जैविक अभिक्रियाएं होती है, ये जैविक क्रियाओं के लिए जैविक उत्प्रेरक की तरह उन जैविक क्रियाओं की गति को यह बढ़ा देते हैं या उसको जल्दी से संपन्न कर देते हैं। तो ये जैविक क्रियाओं के लिए जैविक उत्प्रेरक की तरह कार्य करते हैं। ये इनका प्रमुख काम है, ये जैविक उत्प्रेरक की तरह काम करेंगे। इस तरह के बहुत सारे हम एग्जाम्पल पढ़ें तो जैसे अमाइलेज है, एक एंजाइम है, इसका उदाहरण है। माल्टेज जो माल्टोज पर काम करता है, उसको विघटन करता है। प्रोटीज एंजाइम है जो प्रोटीन के का अपघटन करता है। डाइस्टेज है, ये ये खूब सारे ये एंजाइम है, इसके प्रमुख कुछ उदाहरण है। तो ये सभी जीवद्रव्य की, की क्रियाओं के द्वारा बनने वाले स्रावी उत्पाद होते हैं। दूसरे नंबर का हम पढ़ते हैं स्रावी उत्पाद, जिसको हम कहते हैं ग्लूकोसाइड। ग्लूकोसाइड ग्लूकोसाइड्स ये जैसे नाम स्पष्ट है ग्लूकोसाइड्स है, तो ये ग्लूकोज, और ग्लूकोज होता है कार्बोहाइड्रेट, तो ये जो बनते हैं तो जीव के शरीर में जो कार्बोहाइड्रेट होता है उस कार्बोहाइड्रेट से ये निर्मित होते हैं। तो ये कार्बोहाइड्रेट के व्युत्पन्न होते हैं, व्युत्पन्न है। अब इनमें क्या होता है कि जो एक कार्बोहाइड्रेट होगा उसकी विक्रिया किसी एल्कोहल के साथ या अन्य किसी यौगिक के साथ होकर उनसे एक ग्लूकोसाइड यौगिक का निर्माण होगा जो कि जीवद्रव्य द्वारा स्रावित होता है। तो ये भी कुछ महत्वपूर्ण काम करते हैं कि ये ग्लूकोसाइड क्या करते हैं, या तो सेल की जो अम्लता होती है या उसकी जो क्षारीयता होती है उस अम्लता या क्षारीयता को नियंत्रित कर लेते हैं। तो एक तरह से उपयोगी पदार्थ बनते हैं, उसके लिए नियंत्रित नियंत्रण करते हैं। कुछ ऐसे ग्लूकोसाइड बनते हैं जो दवाओं के रूप में भी उपयोग आते हैं, ड्रग्स के रूप में मानव उसका इस्तेमाल करता है, तो दवाओं के रूप में उपयोगी होते हैं। जैसे एक अपन एक ग्लूकोसाइड की बात करते हैं कि एक ग्लूकोसाइड है, एक पौधा है डिजिटेलिस, डिजिटेलिस परप्यूरिया, एक ये प्लांट है। इस प्लांट से, पादप से ग्लूकोसाइड कार्बोहाइड्रेट के व्युत्पन्न है और ये कोशिका की अम्लता और क्षारीयता को नियंत्रित करते हैं और दवाओं में मुख्य रूप से उपयोग में ये लिए जाते हैं। तो इन जैसे एक पौधा है डिजिटेलिस परप्यूरिया, इस पौधे से एक ग्लूकोसाइड निकाला गया है जिसको हम कहते हैं डिजिटॉक्सिन। डिजिटॉक्सिन तो ये जो डिजिटॉक्सिन है ये एक इम्पोर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण एक ग्लूकोसाइड है, प्राप्त होता है डिजिटॉक्सिन, जो हृदय की, हृदय के लिए, हृदय रोग में उपयोगी होता है, हृदय रोग में उपयोगी होता है। तो ये एक हार्ट ग्लूकोसाइड है जो हृदय के लिए उपयोगी माना जाता है। तो ये कुछ हृदय के जो रोग होते हैं उसमें ये डिजिटॉक्सिन ड्रग्स के रूप में दी जाती है और हृदय को स्वस्थ बनाया जाता है। तो इसी तरह ये जैसे एक दवाई के रूप में काम आ रहा है। कुछ और भी ऐसे ग्लूकोसाइड्स होते हैं, जैसे एक प्लांट है सेपोनेरिया, सेपोनेरिया ओफिसिनेलिस, ओफिसिनेलिस, लिस, ये एक प्लांट है। इस पादप से एक ग्लूकोसाइड सेपोनिन प्राप्त होता है। ये सेपोनिन है वो जैसे साबुन सफाई का काम करती है, साबुन की तरह ये सफाई का कार्य कर सकते हैं। तो इस तरह से इनको कुछ सफाई के कार्य में इनका इस्तेमाल किया जाता है सेपोनिन। तो ये ग्लूकोसाइड ये भी एक स्रावी पदार्थ होते हैं, महत्वपूर्ण पदार्थ होते हैं। थर्ड बहुत ही महत्वपूर्ण पदार्थ स्रावी पदार्थ की चर्चा करते हैं हम, जो कि आमतौर पर हमें पौधों में देखने को मिलता है, मकरंद, जिसको हम कहते हैं नेक्टर। ये एक तरह से अमृत के समान एक बहुत ही स्वादिष्ट डिलीशियस फूड या ड्रिंक कह सकते हैं इसको। तो मकरंद ये होता क्या है कि जो पुष्प होते हैं पौधों में, उस पुष्पों में मकरंद ग्रंथियां पाई जाती है, मकरंद ग्रंथियां पाई जाती है। इन मकरंद ग्रंथियों को nactaries भी कहते हैं, nactaries. तो इन मकरंद ग्रंथियों में क्या होता है कि कोई पाउचनुमा या थैलीनुमा संरचनाएं होती है ये मकरंद ग्रंथियां, तो उनमें मीठा स्वादिष्ट पद, कार्बनिक पदार्थ, कार्बनिक पदार्थ स्रावित होता है। तो बहुत ही मीठा कार्बनिक स्वादिष्ट कार्बनिक पदार्थ स्रावित होता है। डिलीशियस अपन ड्रिंक बोल, बोल सकते हैं इसको, डिलीशियस ड्रिंक। तो इसके अंदर ग्लूकोज भी हो सकता है, जैसे ग्लूकोज, कार्बोहाइड्रेट है सुक्रोज और फ्रक्टोज, ये तीनों ही कार्बोहाइड्रेट हैं वो मीठे होते हैं। तो एक स्वादिष्ट मक, मिल, ये तीनों मिलकर एक स्वादिष्ट मकरंद का निर्माण करते हैं, जो कि पौधों के पुष्पों पर मुख्य रूप से ये पाया जाता है। अब इस मकरंद का पौधा क्या करता है, तो इससे होता क्या है कि मकरंद के कारण, मकरंद के कारण पादप विभिन्न प्रकार के, विभिन्न प्रकार के कीटों को आकर्षित करके जो परागण की क्रिया होती है पोलिनेशन, उस परागण की क्रिया में सहायक होते हैं। तो मकरंद के कारण पादप विभिन्न प्रकार के कीटों को आकर्षित करके परागण की क्रिया को संपन्न करते हैं। तो आसानी से उन पुष्पों में आसानी से परागण की क्रिया हो जाती है। तो जैसे ही एक पुष्प है, उस पुष्प के ऊपर कोई कीट पतंगा जैसे ततैया है या मधुमक्खी है या कोई मोथ है, उसके ऊपर आकर बैठेगा तो उसके लालच में आके बैठेगा और वहाँ से परागकण को एक पुष्प से दूसरे पुष्प पर पहुँचाने का काम करेगा और पौधे में परागण की क्रिया आसानी से संपन्न हो जाती है। कुछ पौधे क्या करते हैं, जैसे जैसे ततैया है, ये ततैया का ये एक मुख्य प्राथमिक भोजन है। जो मकरंद होता है ये ततैया का जो वेस्ट आता है उसके प्राथमिक भोजन है। और ये ततैया क्या करता है, इसे भोजन लेकर इस पौधे को खाने वाले जो भी कीट पतंगे हैं उनको खा उनको नष्ट कर देता है। तो एक तरह से ये पादप की जो शाकाहारी जीव है से सुरक्षा भी करने का काम करते हैं। तो पौधा अपनी खुद की सुरक्षा कर कर देता है, यानी ततैया को लालच देता है इस मकरंद का, और मकरंद ये ततैया है वो पौधे को नुकसान पहुंचाने वाले छोटे कीड़े मकोड़ों को खाकर नष्ट कर देता है। और ये जो मकरंद है इससे मधुमक्खियां हैं वो शहद भी बनाती है, तो इससे शहद भी बनाया जा सकता है या शहद भी बनाया जाता है। ये इम्पोर्टेंट चीज़ है इसमें। और लास्ट अपन पढ़ लेते हैं स्रावी पदार्थ नंबर चार, जो रंग प्रदान करते हैं, रंग प्रदान करने वाले करने वाले पदार्थ। हम जानते हैं कि पौधों में बहुत सारे कलरफुल पुष्प होते हैं, तो उनमें अलग-अलग तरह के कलर होते हैं और कलर से विभिन्न प्रकार के कीट पुष्प की तरफ आकर्षित होकर आते हैं और परागण की क्रिया को संपन्न करते हैं। तो बहुत सारे रंग होते हैं, जिसमें जो हरा रंग, हरा रंग किस कारण से होता है, हम जानते हैं कि क्लोरोफिल होता है, क्लोरोफिल जिसको अपन हिंदी में कहते हैं पर्णहरित। पर्णहरित होता है जिसमें मुख्य रूप से क्लोरोफिल ए और क्लोरोफिल बी, ये सभी हरे पौधों में पाए जाते हैं। ये मुख्य मुख्य जो सार्वत्रिक हरित लवक के जो दो रूप हैं ये सभी हरे पौधों में पाए जाते हैं, क्लोरोफिल ए और बी। तो ये हरा रंग, इनके कारण से हरा रंग होता है। कुछ पौधे हम देखते हैं कि उनका पुष्प का रंग पीला या नारंगी रंग का होता है, नारंगी रंग वाले। तो उनमें क्या होते हैं कि जेंथोफिल हो सकते हैं, जेंथोफिल वो या उनमें होते हैं कैरोटीन्स होते हैं। उन कैरोटीन के कारण उनमें पीला या नारंगी रंग पाया जाता है। ये कैरोटीन मुख्य कैरोटीनोइड्स होते हैं ये, और इसका जो ऑक्सीकृत रूप है वो जेंथोफिल होता है। तो इसके कारण से पीला या नारंगी रंग होता है जेंथोफिल और कैरोटीन के कारण। ये सहायक वर्णक या कैरोटीनोइड्स के रूप में पाए जाते हैं। ये मुख्य वर्णक है क्लोरोफिल और बाकी जेंथोफिल है कैरो, कैरोटीन्स होते हैं, ये सहायक वर्णक के रूप में कार्य करते हैं, जो पादप को विभिन्न रंग प्रदान करते हैं। कुछ जैसे और रंग भी होते हैं, जैसे नीला है या बैंगनी है, कुछ पुष्पों में गुलाबी रंग आता है। तो ये रंग है वो एक वर्णक है एंथोसाइनिन, एंथोसाइनिन उसके कारण से होते हैं। तो एंथोसाइनिन के कारण पौधों में नीले रंग के, बैंगनी रंग के या गुलाबी रंग के पाए जाते हैं। अब एक चीज़ यहाँ पर ध्यान देने वाली इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ये क्लोरोफिल और जेंथोफिल या कैरोटीनोइड्स होते हैं, ये तो कोशिका में एक कोशिकांग के अंदर पाए जाते हैं जिसको कहते हैं हम हरित लवक, जबकि जो एंथोसाइनिन वर्णक है या रंग प्रदान करने वाला पदार्थ है यह रिक्तिका में घुला हुआ रहता है। ये एक इम्पोर्टेंट बात ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये रिक्तिका में घुला हुआ रहता है। एकमात्र ऐसा ये वर्णक है जो कि रिक्तिका के अंदर पाया जाता है, न कि किसी पर्णहरित के अणु में पाया जाता है। तो कई बार इसके प्रश्न आ जाता है कि ऐसा वर्णक का नाम जो कि जीवद्रव्य में घुला हुआ रहता है या रिक्तिका में घुला हुआ रहता है, तो वो है एंथोसाइनिन। बाकी ये आपको कोशिका में एक वर्णक के अंदर मिलेंगे, क्लोरोफिल हो या जेंथोफिल कैरोटीनोइड्स हो, बाकी ये रिक्तिका के अंदर घुला हुआ मिलेगा। तो आज हमने मुख्य रूप से आज हमने इसके अंदर इसकी परिभाषा देखी है, इसका जो एक स्रावी पदार्थ एंजाइम पढ़ा है, एंजाइम पढ़ने के बाद हमने ग्लूकोसाइड्स पढ़े हैं, ग्लूकोसाइड्स में हमने एक दो उदाहरण पढ़े हैं, फिर हमने मकरंद पढ़ा है जो कि एक मीठा डिलीशियस रस होता है जो पौधे द्वारा स्रावित होता है, और चौथा हमने रंग प्रदान करने वाले पदार्थ पढ़े हैं जो कि पौधे को विभिन्न प्रकार के कलर देते हैं। अब ये रंग इसलिए देते हैं कि ये पौधे, ताकि पौधे कीटों को अपनी ओर आकर्षित कर सके, इसलिए कलरफुल जो पुष्प होते हैं वो इसी कारण से होते हैं कि पौधा है वो कीटों को आकर्षित कर सके और जो परागण की क्रिया है उसको वो आसानी से या सफलतापूर्वक संपन्न कर सके और अपना जनन कर सकें, अपने वंश को आगे बढ़ा सकें। इसी के लिए ये कलरफुल पुष्प पाए जाते हैं, अलग-अलग कलर के इसके अंदर हो, होते हैं। और दूसरी बात इनमें एक और होता है कि जो प्रकाश का अवशोषण करना होता है तो विभिन्न प्रकार के जब वर्णक होंगे तो विभिन्न प्रकार के प्रकाश का अवशोषण भी कर सकेंगे।
नेक्स्ट वीडियो में अपन पढ़ेंगे उत्सर्जी पदार्थ। तो उत्सर्जी पदार्थ बच के उस उत्सर्जी पदार्थों को हम लेंगे, जिसमें एल्कोलॉइड वगैरह महत्वपूर्ण टॉपिक है, तो उसके अपन चर्चा करेंगे। अपने जिन विद्यार्थियों ने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करें।